Hello friends, welcome to all. आज मैं आपके जो वीडियो लेकर आ रहा हूँ, देखिए RELIANCE INDUSTRIES ने आज की डेट यानी कि 22 अप्रैल को अकेले ही MARKET को हिला दिया। जियो फेसबुक की डील सुबह आपको अपडेट कर दी गई थी और उस डील के बाद जो तूफान आया आज, ऑल्दो वो कल शाम से ही तूफान जो लास्ट के एक दो घंटे में दिखा था ना, वो कल शाम को ही तेजी देखने को मिली थी। जैसे ही न्यूज आज सुबह डिटेल आई उसकी, और उसके बाद तो MARKET में हाहाकार, अपर सर्किट टच कर दिया आज की डेट में। 15 मिनट तक ट्रेडिंग हॉल्ट रही ऑलमोस्ट मैं कहूँगा। उसके बाद वो अपर सर्किट जब पूरा हुआ, फिर जाके वो टाइम पूरा हुआ 15 मिनट का, फिर तेजी और, और ऐसी तेजी काबिल तारीफ मैं कहूँगा। चलिए देखते हैं RELIANCE INDUSTRIES में आज क्या क्या कुछ हुआ और आगे डिटेल में जानते हैं इसके बारे में, कहाँ पे ये अभी स्टैंड करता है, उन सारी चीज़ों पे बात करते हैं इस छोटे से वीडियो में। और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर ले, जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। साथ में technical analysis सीखने के लिए आप membership ज्वाइन कर सकते हो ज्वाइन बटन पर क्लिक करके। आपने ऑलरेडी देखा भाई RELIANCE INDUSTRIES में भाई बड़ी डील यहाँ पे सामने आई थी और ये 43,574 करोड़ यानी कि 43,574 करोड़ की डील थी, 5.7 बिलियन डॉलर की, जिसमें फेसबुक RELIANCE JIO में ऑलमोस्ट 9.99% की होल्डिंग जो है खरीद रहा है, स्टेक खरीद रहा है। और बड़े लंबे प्लान यहाँ पे RELIANCE INDUSTRIES के हैं। फेसबुक, अब देखिए व्हाट्सएप भी फेसबुक का ही है, तो इस तरीके से हर कस्टमर के घर में घुसने का RELIANCE INDUSTRIES का काम है, एक प्लान है मैं कहूँगा कि अभी तो ऑलरेडी आपने देखा होगा जियो के थ्रू अब टीवी, ब्रॉडबैंड, हर तरीके से RELIANCE JIO घुसना चाहता है। अभी तो टेलीफोन था, अब उसके अलावा भी बहुत सारी चीज़ें, फिर आपका सामान, रिलायंस रिटेल, मतलब पूरा का पूरा एक सोची समझी मैं कहूँगा एक प्लानिंग है, बहुत ज़बरदस्त प्लानिंग है, जिसमें RELIANCE INDUSTRIES आपको पता ही है जो भी चीज़ यहाँ पे करता है तो बड़े धमाके के साथ करता है। और उसके हिसाब से अगर आप देखोगे आज की डेट में यहाँ पे जित-, जितना जंप इस पॉजिटिविटी की वजह से आया वो काफ़ी काबिल तारीफ। जरा देखते हैं RELIANCE INDUSTRIES, आप देखिए 1365 पर भी ट्रेड कर रहा था और हायर अपर सर्किट इसमें ऑलरेडी लग चुका था आज की डेट में। उसके बाद तेजी जरूर देखने को मिली और आज की डेट में मैं यहाँ पे देखूँ अगर तो देखिए 27% की डिलीवरी हुई है, मतलब कि जो बाइंग हुई है, ट्रेडिंग ज़्यादा हुई है, डिलीवरी कम हुई है। इस चीज़ को ध्यान दें, ट्रेडिंग ज़्यादा हुई है, डिलीवरी कम हुई है। और सुबह का कल का जो क्लोज था वहाँ से तो भाई आज का 1422 का अपर, अ, जो प्राइस का बैंड था, बाद में ये रिन्यू हुआ है और उससे पहले ये ऑलमोस्ट 1361 के आसपास था। अब बात आती है RELIANCE INDUSTRIES में ऐसा क्या हुआ, क्या इसमें ट्रेंड रिवर्सल ऑलरेडी दिख रहा था, नहीं दिख रहा था? बहुत सारे क्वेश्चंस आपके मन में आएंगे। मैं आपको RELIANCE INDUSTRIES के शेयर की तरफ लेके जा रहा हूँ। देखिए यहाँ पे हमने जैसे पहले भी कहा है कि किसी भी स्टॉक को बॉटम में खरीदने की कोशिश जो है बहुत ही खतरनाक होती है, लेकिन जब वो मजबूती दिखाए तो वहां पे आपको, जैसे कि यहाँ पे ऑलरेडी इसने हायर हाई बना दिया था और इस करेक्शन के बाद यहाँ पे हम बात करें तो 10-20 का स्टॉप लॉस था और इस करेक्शन के रिजॉल्व होने के बाद ही एंट्री का मौका, जैसे इससे पहले 1130 का ये एंट्री का लेवल था, अब इसके बाद फिर से करेक्शन आया, जैसे ये पूरा का पूरा करेक्टिव फेज था। आप देखिए इसका स्टॉप लॉस आपका बढ़ा के अब 1140 और एंट्री का मौका वैसे 1260 के आसपास था, लेकिन करेक्टिव जैसी कल की डेट में भी इसने ब्रेकआउट का लेवल थोड़ा सा दिया था, तो इस पे भी अगर किसी ने एंट्री किया होगा, स्टॉप लॉस 1140 लगाया होता तो भी इसका स्टॉप लॉस हिट नहीं होता, क्योंकि यहाँ पे इसने जो रेंज कॉन्ट्रैक्शन दिखाई थी, अच्छी बात आज के ब्रेकआउट में काफ़ी अच्छा मुनाफा यहाँ पे देखने को मिला इंट्राडे पर्सपेक्टिव से भी। और उसके बाद शेयर ने आप देखिए किस तरीके से यहाँ पे आपको लायंस अटैक दिखाया और तेजी होते हुए तेरह सौ अस्सी के पास आ गया। अब देखिए उसके बाद तेरह सौ अस्सी के बाद आप देख रहे हो कि आवरली चार्ट में बड़ी अपर शेडो देखने को मिल रही है, जो कि अभी स्टॉक को एक करेक्शन की और रिक्वायरमेंट है। और देखिए जिन्होंने यहाँ पे जिन्होंने भी यहाँ पे यहाँ पे खरीदा है, अब वो टाइमली प्रॉफिट बुक करने की भी कोशिश करेंगे। अब मैं बात करता हूँ यहाँ पे, जैसे कि हम बार बार बेसिकली हर स्टॉक के लिए ही कहते हैं कि आपको क्या देखना है, हायर हाई हायर लो की सीरीज। आप देखिए, ये देखिए हायर हाई हायर लो की सीरीज आप देख सकते हो यहाँ पे किस तरीके से आपके करेक्टिव बनते हैं और ये फिर तेजी देखने को मिली। ओवरऑल अगर आप देखो कि जब भी आप करेक्टिव रिजॉल्व होने का इंतजार करते हो, जैसे कि यहाँ पे मैं कहूँगा इस लेवल पे एंट्री का मौका था, स्टॉप लॉस ये था, यहाँ पे आपने देखा कि ये एंट्री का मौका था, स्टॉप लॉस ये था, तो इस तरीके से आपको सिचुएशन बहुत सारे स्टॉक्स में देखने को मिल रही होगी। अभी आवरली से ये ट्रेंड धीरे धीरे रिवर्स होता हुआ नजर आ रहा है। अब मैं आपको लेकर चलता हूँ डेली चार्ट पे। आज की डेट ये काफ़ी इंपॉर्टेंट डेट थी। आप ये देखिए बिल्कुल बॉटम 700 800 के आसपास, 873 के आसपास का बॉटम था और धीरे धीरे तेजी देखने को मिली और पॉजिटिविटी। अगर वीकली की अगर बात करें, अभी वीकली पे खाली बड़ी मैं कहूँगा एक इंपल्स लेग ही दिख रही है, करेक्टिव लेग अभी वीकली पे देखने को नजर नहीं आ रहा। वीकली में सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट ये था, तेरह अप्रैल का जो वीक खत्म हुआ था, यहाँ पे देखिए बारह सौ पैंतीस का, बार बार हम कह रहे थे कि बारह सौ पैंतीस काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट होने वाला है। और देख सकते हो आप जिसने वीकली के इस लायंस अटैक को ट्रेड किया होगा, आप देखिए कितना जंप उसको मिला है, बारह सौ पैंतीस की एंट्री और यहाँ पे देखिए ग्यारह सौ पैंतालीस का स्टॉप लॉस, कितना प्रॉफिट देखिए बारह सौ पैंतीस से सीधे तेरह सौ पैंतीस, तेरह सौ सत्तर के आसपास एक गया हुआ है आज की डेट में और जा रहा है, बहुत ही पॉजिटिविटी। अब वीकली के अलावा मैं आपको इसका डेली चार्ट भी दिखाना चाहता हूँ। देखिए डेली चार्ट के हिसाब से बात करें तो आप देख सकते हो कि क्या किस तरीके से तेजी पॉजिटिविटी देखने को मिली, लेकिन अभी ये डील का असर है, अभी सेलिंग भी जिस तरीके से गैप अप देखने को मिला, टाइमली अब इसमें सेलिंग भी हो सकती है आने वाले टाइम पे। जैसे वीकली पे अभी खाली खाली इंपल्स देखने को मिल रही है, वीकली पे करेक्टिव नहीं देखने को मिल रहा, तो आपको अपने प्रॉफिट को भी बचा के रखना है, इसीलिए अपने स्टॉप लॉसेस धीरे धीरे ऊपर बढ़ाते जाए, अगर नीचे गिरे तो आप उसमें टाइमली एग्जिट भी ले पाए। ताकि अब बात करते हैं इंट्राडे पर्सपेक्टिव से। अगर RELIANCE INDUSTRIES में आज जिसने इंट्राडे किया होगा तो खूब पैसा छापा होगा। जरा देखिए यहाँ पे नीचे गिरता हुआ शेयर धीरे धीरे आपको यहाँ पे मजबूती देखने को मिली, ऑलमोस्ट सवा पौने दस बजे के आसपास और दस बजे के आसपास ये तेजी, यानी कि एंट्री का टाइम जो था वो ऑलमोस्ट तेरह सौ दस बारह के बाद ही था जब ये चीज़ें रिजॉल्व हुई, और उससे बढ़िया एंट्री का टाइम इंट्राडे में तेरह सौ बाईस का, और सबसे इंपॉर्टेंट टाइम एंट्री का आज की डेट में था तेरह सौ सैंतीस अड़तीस के आसपास, जब ये ब्रेकआउट यानी कि सुबह का जब हाई पार हुआ तो और भी तेजी का टाइम। उसके बाद अगला एंट्री का पॉइंट फिर से हमें मिला था तेरह सौ छियालीस पे। उसके बाद आप देख सकते हो कि तेरह सौ अस्सी सत्तर के आसपास जिसने प्रॉफिट बुक कर लिया उसने बुक कर लिया। उसके बाद शेयर में बड़ी गिरावट आप देख सकते हो, गिरावट आई, फिर थोड़ा तेजी, फिर गिरावट। अब देखिए जरा, मतलब कि यहाँ पे बुक करने का मतलब, मतलब जिसने अब आप देखिए, आपको हो गया यार कैसे निकाल सकते हैं यहाँ पे, आप हमको कैसे पता ये नीचे नहीं गिरेगा भाई। ये देखिए, जाइए छोटे टाइम फ्रेम में जाके समझने की कोशिश कीजिए, पांच मिनट के टाइम फ्रेम में। ये देखिए आपको यहीं पे समझ में आ जाएगा कि भाई निकलने की बारी आ चुकी है। ये देखिए तेरह सौ छिहत्तर पे। तो ये सारी चीज़ें आपको तभी समझ में आती है जब स्टॉक को टेक्निकली आप एनालाइज करते हो। तो ये RELIANCE INDUSTRIES का आज आपने डिटेल में देखा, और मैं फिर से कहूंगा उन लोगों से जो ट्रेंड रिवर्सल, ट्रेंड रिवर्सल की बातें करते हैं, Investment लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव की सोचने की आ, सोचते हैं, तो ये उनके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है। और यही चीज़ मैं आपको बार बार हिंदुस्तान यूनिलीवर, बायोकॉन, बहुत सारे शेयर्स में यह ऑलरेडी दिखा चुका था कि आपको देखना है कि पॉजिटिविटी कहाँ पे है। जब आपको पॉजिटिविटी दिखेगी, ये देखिए आप, उसके बाद आपको करेक्शन दिखेगा, हायर हाई यहीं बन चुका था, हायर लो ये बना, और इंपॉर्टेंट पॉइंट। बहुत सारे लोग कहते हैं हमने प्रॉफिट, आपको क्या पता इससे नीचे नहीं जाएगा कि आप बॉटम आइडेंटिफाई कर रहे हो। जब शेयर में तेजी आएगी तभी तो आप Investment करने की सोचोगे। तेजी आई नो डाउट, Investment का मेजर रीजन देखिए, पहला पॉइंट एंट्री का, दूसरा सेकंड पॉइंट ये लेवल था, और स्टॉप लॉसेस आपके धीरे धीरे ऊपर बढ़ते रहेंगे। और अभी के टाइम पे देखिए इतनी तेजी आई, अब ऐसा नहीं कि नीचे नहीं गिर सकता है, डेफिनेटली गिर सकता है, MARKET में कुछ भी हो सकता है। तो आपको अपने स्टॉप लॉसेस उसी तरीके से रखने ताकि आप टाइमली प्रॉफिट भी बुक कर पाएं, या नीचे गिरे तो आप वहां पे आप एग्जिट भी कर पाए। यही इंपॉर्टेंट है। अभी देखिए अभी लास्ट आवर की जो कैंडल यहाँ पे बनती हुई नजर आ रही है, कितने खतरनाक है। लास्ट अभी पांच मिनट की कैंडल जो है ये कितनी खतरनाक बन रही है, और इनडिसीजन वाली कैंडल बन रही है, जिसका मतलब यहाँ पे अब रिस्क जो है आपको लग रहा है, क्योंकि MARKET इतना गैप अप आज देखने को मिला, तो थोड़ा सा आप लोग प्रॉफिट भी बुक करेंगे। अब ये देखिए सेलिंग टावर्स बढ़ते जाएंगे, तो प्रॉफिट बुकिंग भी अब इसमें देखने को मिलेगी। ऑलरेडी इतना पीक पे आ चुका है ये आठ सौ के लेवल से, तो यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग भी आने वाले टाइम पे देखने को मिल सकती है। चलिए ये अपडेट था यहाँ पे RELIANCE INDUSTRIES से रिलेटेड। उम्मीद करता हूँ आपको समझ में जरूर आया होगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को शेयर जरूर कीजिए, लाइक कीजिए, चैनल सब्सक्राइब करते तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें। और technical analysis इस तरीके से intraday, long term, short term, पूरे स्ट्रक्चरल वे में अगर आप सीखना चाहते हो तो आप membership ज्वाइन कर सकते हो ज्वाइन बटन पर क्लिक करके। And thank you, thank you for watching the video.